इस समय हम नई दिल्ली के विजय चौक पर हैं और यहां पर दोनों संसद आपको एक साथ दिख रही हैं एक तरफ है पुरानी संसद दूसरी तरफ है नई संसद नई संसद की अगर हम बात करें तो 28 मई को प्रधान मंत्री नर्न मोदी इसका लोकारपण करने जा रहे हैं यहां पर हम कैमरामेन को कहेंगे कि वो दिखाएं कि किस तरह की नई संसद है तो यहां नई संसद आप देख सकते हैं अलग तरीके का लुक है संसद के इस नई भवन का निर्माण कारे पूरा होने के बाद लोकसभा स्पीकर ओम बिर्ला ने पीम मोदी से भेट कर उनसे इस न संसद के नई भवन के निर्माड के लिए आगरह किया था इसके बाद 10 दिसमبر 2020 को प्रधानमंत्री नरिमूदी ने संसद के इस नई भवन का सिलान्यास किया था संसद के नई भवन को करीब 20 साल में ही तयार कर लिया गया मुखह रूप से इसका निर्माड टाटा प्रोजेक्स लिमिटेड कमपनी ने किया है और इसके मुख्य आर्किटेक्ट बिमल पटेल हैं इस नए भवन की आशिक्ता इसलिए महसूस की गई क्योंकि बीते 75 सालों में संसत के सदस्यों की संख्या बढ़ी है और पुरानी बिल्डिंग के दोनों सदनों में बैठने के लिए सीटें कम पढ़ने लगी थी आपको हम बता दें संसत की पुरानी बिल्डिंग में लोकसभा में 550 सदस्यों के बैठने की बिवस्था है जबकि राजसभा में सिर्फ 200 सदस्यों के बैठने की बिवस्था है जबकि संसत की नई बिल्डिंग में लोकसभा में 888 सदस्य बैठ सकेंगे जबकि राजसभा में 384 सदस्यों के बैठने की बिवस्था की गई है यानि तुलनात्म गुरूप से देखें तो यहां कहा जा सकता है कि अब इस नई बिल्डिंग के लोगसभा चेमबर में 338 अतरिक्त सीटें लगाई गई हैं जबकि राजसभा चेमबर में 134 सीटें अतरिक्त लगाई गई हैं अब तक संसद में दोनों सदनों की संयुक्त बैठक पुरानी बिल्डिंग में स्थित से में हुआ करती थी जबकि अब नई बिल्डिंग में दोनों सदनों का सेंक्र सत्र लोग सभा चेमबर में ही आयोजित किया जाएगा यानि नई बिल्डिंग की अगर हम बात करें तो आफसेक्ता पड़ी और उसके बाद इसको जल्द से जल्द तयार किया और इस बिल्डिंग का जो आर्किटेक्ट इस तरह से रखा गया है कि आज पास की बिल्डिंग्स को अगर आप देखेंगे तो ऐसा लगेगा कि कोई नई चीज बनी तो है लेकिन उनमें सामेता दिख रही है सिद्धार्थ नई दिल्ली निव जिस्टेशन